Hello and welcome to our YouTube channel Rishi S classes. मैं हूं आपका भैया ऋषभ सिंह और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Bsc 2nd year के 4th semester chemistry का जो हमारा पेपर है quantum mechanics and analytical technique, उसका जो unit 3 है जिसका नाम है molecular spectroscopy, उसके ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का lecture लेकर आ चुके हैं। जैसा कि आप सभी बच्चों डिमांड कर रहे थे कि सर हमारे एग्जाम्स करीब आ चुके हैं तो हमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कर दीजिए हर एक यूनिट से, तो आज के इस वीडियो में हम unit 3 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इस बात का ख्याल रखिएगा, हम आप सभी को ऑलरेडी यूनिट फर्स्ट, यूनिट सेकंड और unit 3 के इस lecture के साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम प्रोवाइड कर देंगे, तो उन सभी लेक्चर्स का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस बात का भी ख्याल रखिएगा, मैं आप सभी को already unit first, unit second और unit 3 के हर एक टॉपिक का lecture भी प्रोवाइड कर चुके हैं, तो उन सभी लेक्चर्स का भी लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उन सभी लेक्चर्स को ज्वाइन कर लीजिए, अपने तैयारी को बेहतर बना लीजिए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए अब हम एक एक करके शुरुआत करते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं, और इस वीडियो का पीडीएफ आप सभी को हम Telegram channel पर प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, यहां पर आता है सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने कि what is Born Oppenheimer approximation. Born Oppenheimer approximation क्या होता है, इसके बारे में हमें बताना है। इस पर भी हम आप सभी को lecture प्रोवाइड ही किए हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारे सामने आता है कि what do you mean by degree of freedom. Degree of freedom से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में हमें बताना है। और इस बात का ख्याल रखिएगा, स्टार्टिंग के फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड यूनिट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मानकर चलिए 70 से 80% क्वेश्चन हो सकता है, 90% क्वेश्चंस आप सभी के एग्जाम में जो क्वेश्चंस मिलेंगे वो इन्हीं तीनों यूनिट से ही रहेंगे। ठीक है, तो अच्छे से पढ़िए। आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर। क्वेश्चन नंबर 2 में हमारे पास आता है calculate vibrational degree of freedom for C two H two molecule. हमारे पास जो सी टू एच टू मॉलिक्यूल होता है उसके वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम को हमें कैलकुलेट करना है इस क्वेश्चन में। ये क्वेश्चन एक्चुअली आजमगढ़ यूनिवर्सिटी द्वारा पूछा गया था अपने क्वेश्चन पेपर में, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को मेंशन भी कर दिया है। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पर। What is UV spectroscopy. Ultraviolet spectroscopy क्या होता है, इसके बारे में भी हम आप सभी को डिटेल तरीके से बताए हैं, इसके ओरिजिन के बारे में बताए हैं, इसके थियरी के बारे में बताए हैं, इसके कंपोनेंट्स के बारे में बताए हैं, इसके एप्लीकेशन के बारे में बताए हैं। तो वो सभी चीज़ें आप सभी से पूछी जा सकती हैं और कोई ना कोई एक spectroscopy आप सभी के एग्जाम में मिलने के चांसेस भी 99% हैं। ठीक है, चाहे वो अल्ट्रावायलेट spectroscopy हो, चाहे इंफ्रारेड spectroscopy हो, चाहे जो भी spectroscopy आपके सिलेबस में है, उनमें से कोई एक क्वेश्चन जरूर मिल सकता है। और इस बात का भी ख्याल रखिएगा, हम आप सभी को फिजिक्स, chemistry और मैथमेटिक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उन सभी लेक्चर्स का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
जाकर देख लीजिए, अपने तैयारी को बेहतर बनाइए। कोई भी लेक्चर अगर आप मिस करेंगे इस टाइम, खासकर जब एग्जाम का समय चलता है, तो आप सभी की सबसे बड़ी गलती हो जाएगी, तो लेक्चर मिस मत करिए, ठीक है। सभी लेक्चर को ज्वाइन करिए। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 4 में मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ कि अल्ट्रावायलेट spectroscopy के बारे में हमें बताना है और discuss the origin and theory of ultraviolet spectroscopy पर हमें बात करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 पर आते हैं तो क्वेश्चन नंबर 5 पे हमारे पास बोला जा रहा है discuss the main component of ultraviolet spectrophotometer. जो हमारे पास अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोफोटोमीटर होता है उसके हमें मेन कंपोनेंट पर बात करना है, मैं आप सभी को ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं, ठीक है। And mention some important applications, और इसके कुछ इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस पर भी यहाँ पर बात करनी है। आप लोग लेक्चर ज्वाइन करेंगे हर एक चीज़ समझ में आ जाएगा, ये बात मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ, क्योंकि सभी बच्चे कमेंट करके मुझे बताते भी हैं। आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पर। क्वेश्चन नंबर 6, ये देखो एक चीज़ मैं बता देता हूं, जो ये क्वेश्चन नंबर 5 तक हमारे पास जो क्वेश्चंस हैं, ठीक है, molecular spectroscopy का ये जो इंट्रोडक्शन पोर्शन था वहां से ये सभी क्वेश्चन है। यानी कि अगर आप टोटल 5 क्वेश्चन पढ़कर जाते हैं तो Molecular spectroscopy का जो इंट्रोडक्शन पोर्शन है उसे पूरे तरीके से कंप्लीट कर लेंगे और बहुत ही आसान आसान से क्वेश्चंस होते भी हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 6 से आप सभी के लिए रोटेशनल स्पेक्ट्रम स्टार्ट होता है। रोटेशनल स्पेक्ट्रम में क्या-क्या बातें बोली जा रही हैं कि what do you mean by rigid rotor and non rigid rotor. Rigid rotor और नॉन रिजिड रोटर से आप क्या समझते हैं। Derive an expression for rotational energy levels of a rigid rotor. हमें बताना है कि रोटेशनल एनर्जी लेवल्स के लिए क्या एक्सप्रेशन होता है, उसका कैलकुलेशन कैसे किया जाता है, इसका ग्राफ कैसे बनाया जाता है, इन सभी चीज़ों के बारे में हमें यहाँ पर बात करनी है। और साथ ही साथ बताना है कि selection rule for rotational spectrum क्या होता है। जैसा कि आप सभी को मैं ऑलरेडी समझा चुका हूं कि जो हमारे पास सिलेक्शन रूल होता है वह रोटेशनल स्पेक्ट्रम के लिए अलग होता है, वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम के लिए अलग होगा, रमन स्पेक्ट्रम के लिए भी अलग होगा, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को बहुत ही खास तरीके से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि सिलेक्शन रूल आप सभी के एग्जाम में गारंटी के साथ पूछा जाता है, ठीक है। और ये जो छठे नंबर का क्वेश्चन है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है। वैसे जितने भी क्वेश्चन मैं लिख कर लेकर आया हूं वो सभी के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट ही हैं, तो मैं नहीं चाहूंगा कि आप लोग इन क्वेश्चन को छोड़ कर जाएं, अदरवाइज आपकी सबसे बड़ी गलती आपके एग्जाम में साबित हो जाएगी अगर आप यूनिट थर्ड को छोड़ देते हैं तो, ठीक है। क्योंकि यूनिट थर्ड से मानकर चलिए कि 40% क्वेश्चन मिलने के चांसेस रहेंगे, ठीक है। आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पर। यहां पर बोला जा रहा है कि derive an expression for the frequency and wave number of lines in the rotational spectrum. मैं आप सभी को पढ़ाया हूं कि जो हमारे पास रोटेशनल स्पेक्ट्रम होता है उसमें फ्रीक्वेंसी क्या रोल निभाता है, वेव नंबर्स का क्या रोल होता है, इनका क्या रिलेशनशिप होता है, इनका क्या एक्सप्रेशन होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में मैंने बताया था। स्पेक्ट्रल इंटेंसिटी क्या होता है ये भी मैंने बताया था। स्पेक्ट्रल इंटेंसिटी आप लोग बस एक बार ही देख लीजिएगा, वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक बार पढ़ लीजिएगा, हो सकता है पूछ लिया जाए, ठीक है। और मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व जो मैं पढ़ाया था वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसे भी पढ़ लीजिएगा। फिलहाल यहाँ पर मैं मेंशन नहीं किया हूँ इसके लिए, ठीक है। लेकिन रोटेशनल स्पेक्ट्रम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये एक वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन में आप सभी के सामने देखने को मिल सकता है कि why H two N two O two and C L two जो हमारे पास मॉलिक्यूल होते हैं do not show rotational spectrum. ये रोटेशनल स्पेक्ट्रम क्यों नहीं शो करते हैं, इसके बारे में हमें बात करनी है। तो ये क्वेश्चन लॉजिकल तरीके से आप बस समझ लीजिए, मैं यहाँ पर फिलहाल थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ कि जो हमारे पास सभी मॉलिक्यूल आप सभी के सामने देखने को मिल रहे हैं, चाहे वो एच टू मॉलिक्यूल हो, चाहे वो एन टू मॉलिक्यूल हो, चाहे वह ओ टू मॉलिक्यूल हो, चाहे वह सी एल टू मॉलिक्यूल हो, ये सभी के सभी क्या है, होमोन्यूक्लियर मॉलिक्यूल है, ठीक है, या फिर मैं कहूँ होमोडायटॉमिक मॉलिक्यूल है। तो यही लॉजिक है कि ये रोटेशनल स्पेक्ट्रम को नहीं शो कर पाते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही आप सभी को दो चार लाइन आप सभी को बनाकर लिख देना रहेगा। आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह आजमगढ़ यूनिवर्सिटी में पूछा भी गया था कि write a short notes on isotope effect. जो आइसोटोपिक इफेक्ट होता है या आइसोटोप इफेक्ट होता है, वह उस पर हमें शॉर्ट नोट्स बताना है कि वह कैसे रोटेशनल स्पेक्ट्रम को अफेक्ट करता है, इसके बारे में यहाँ पर हमें बात करनी है बेसिकली, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर। क्वेश्चन नंबर टेन में हमसे बोला जा रहा है कि what do you understand by infrared spectroscopy. जो हमारे पास I R, I R spectroscopy होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, वाइब्रेशनल spectroscopy, ठीक है। इस बात का ख्याल रखिएगा, जो हमारे पास रोटेशनल spectroscopy होता है या फिर उसी को मैं कहता हूं कि माइक्रोवेव spectroscopy, तो दोनों ही नामों से पूछा जा सकता है, तो दोनों नामों को ध्यान में रखना है, ठीक है। जैसे यहाँ पर इंफ्रारेड spectroscopy लिखा गया है तो इसे वाइब्रेशनल spectroscopy भी कहा जाता है। कई बार क्या होता है, क्वेश्चन जब बनाया जाता है ना, तो जो क्वेश्चन बनाते हैं टीचर्स लोग वो गेम खेल जाते हैं, वहाँ पर आपको इंफ्रारेड spectroscopy नहीं बोलते बल्कि वाइब्रेशनल spectroscopy बोल देते हैं। अब बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें अल्ट्रावायलेट लिखना है या फिर हमारे पास विजुअल spectroscopy है या फिर अल्ट्रावायलेट spectroscopy है या फिर इंफ्रारेड spectroscopy है, कौन सा लिखा जाए। तो ऐसे में गेम खेल जाते हैं, इसलिए ध्यान से पढ़ा करो, ठीक है। और यहाँ पर हमें यह भी बताना है कि principle and working of infrared spectrophotometer क्या होता है, इसके बारे में भी हमें यहाँ पर बात करनी है और साथ ही साथ इनके एप्लीकेशंस को भी बताना है, ठीक है। ये सभी चीज़ों पर मैं ऑलरेडी lecture प्रोवाइड किया कर चुका हूँ। और यहाँ पर आप सभी के सामने एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हमारे पास जो अल्ट्रावायलेट विजुअल spectroscopy होता है और जो हमारे पास इंफ्रारेड spectroscopy होता है, इन दोनों के बीच क्या डिफरेंस है, इसके बारे में यहाँ पर हमें बात करनी है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन फिलहाल अभी किसी यूनिवर्सिटी में देखा नहीं गया है, लेकिन हो सकता है आने वाले कुछ यूनिवर्सिटियों के एग्जाम में या देखने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। आइए बात करते हैं, आप सभी के सामने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आता है। यहाँ पर इसको हम समझते हैं कि क्या बात बोली जा रही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हमारे पास बोला जा रहा है कि discuss the potential energy curve and vibrational energy levels of simple harmonic oscillator.
ठीक है, जैसा कि आप सभी को पता है कि जो हमारे पास, एक सेकेंड यहाँ पर मैं एक चीज़ रिपीट कर देता हूँ। देखो, हमने बात किया है कि हमारे पास इंट्रोडक्शन पोर्शन कहाँ तक था, तो इंट्रोडक्शन पोर्शन स्टार्टिंग के पाँच क्वेश्चन थे, और यहाँ पर जो हमारे पास आठ, छः से लेकर आठ तक के क्वेश्चन है, ये सभी के सभी हमारे आते हैं रोटेशनल स्पेक्ट्रम के अंतर्गत। यानी कि रोटेशनल स्पेक्ट्रम में आपको टोटल तीन क्वेश्चन तैयार करने हैं और यहाँ पर चार क्वेश्चन, ठीक है, नाइन्थ नंबर का भी क्वेश्चन हमारे पास रोटेशनल स्पेक्ट्रम में आता है। ये चार क्वेश्चन अगर आप तैयार करेंगे तो रोटेशनल स्पेक्ट्रम भी आपका पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर टेन से हमारे शुरू होते हैं वाइब्रेशनल spectroscopy, ठीक है, या फिर मैं कहूँ वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हमें बात करनी है कि discuss the potential energy curve and vibrational energy level of simple harmonic oscillator, ठीक है। इसमें अगर हम बात करते हैं, एक बात और समझ लीजिएगा आप लोग कि question number ten, question number eleven, ये दोनों को, दोनों हमारे पास वाइब्रेशनल spectroscopy के बेसिक पोर्शन है, ठीक है। लेकिन जब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर, तो यहाँ पर हमें बात करना है सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर के बारे में, ठीक है। Simple harmonic oscillator and anharmonic oscillator, ये दो प्रकार के टॉपिक बनते हैं इसमें रोटेशनल स्पेक्ट्रम के अंतर्गत, सॉरी वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम के अंतर्गत। तो इन पर खास ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि इनसे क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा बनते भी हैं और खासकर सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर से बनते हैं, ओके। तो यहाँ पर हमसे बोला जा रहा है कि पोटेंशियल एनर्जी कर्व और वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल्स क्या होते हैं सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर के, और इसका एक खास क्वेश्चन बनता है कि जीरो पॉइंट एनर्जी क्या होता है, ठीक है। ये आप सभी से very short answer type, short answer type and long answer type के क्वेश्चन में भी देखने को मिल सकता है कि जीरो पॉइंट एनर्जी से आप क्या समझते हैं, ओके। आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में हमसे बोला जा रहा है कि discuss the vibrational spectrum of a diatomic molecule. हमें बात करनी है कि जो हमारे पास डायटोमिक मॉलिक्यूल होता है, इस बात का भी ख्याल रखिएगा, पूरा क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूं। Taking as a simple harmonic oscillator, हम एक डायटोमिक मॉलिक्यूल को ले रहे हैं जिसे सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर की तरह ट्रीट कर रहे हैं, यानी कि उनका जो ऑसिलेशन होगा, जो उनका वाइब्रेशन होगा, वह सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर के प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा। तो उसका हमें वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम डिस्कस करना है, ओके। इस टॉपिक पर मैं कल आप सभी को लेक्चर भी प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसे अच्छे से मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। और बात करना है कि discuss the selection rule of vibrational spectrum. जो हमारे पास वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम का सिलेक्शन रूल होता है उसके बारे में यहाँ पर हमें बात करनी है। और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में हमसे बोला जा रहा है कि एन हार्मोनिक ऑसिलेटर, ठीक है।
देखो बच्चों लोग, सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए मैंने उसके सभी क्वेश्चन को मेंशन कर दिया है। लेकिन एन हार्मोनिक ऑसिलेटर फिलहाल जब तक किसी यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन पेपर में देखने को नहीं मिलते हैं तब तक मैं अपनी तरफ से इसको ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोज नहीं करके चल पा रहा हूं, क्योंकि इससे बहुत कम चांसेस होते हैं क्वेश्चन बनने के। इसमें टोटल तीन टॉपिक हैं, अगर आप पढ़ना चाहें तो अच्छे से पढ़ लीजिएगा कि एन हार्मोनिक ऑसिलेटर क्या होता है, इसमें सिलेक्शन रूल क्या होता है और रोटेशनल वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम क्या होता है। ये तीन टॉपिक आप सभी को देखने को मिलेंगे। हो सकता है मैं इन पर लेक्चर भी प्रोवाइड कर दूं, लेकिन ये फिलहाल उतने इंपॉर्टेंट के कैटेगरी में मैं नहीं रख पा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन अगर किसी भी यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन पेपर में देखने को मिल जाता है तो आप लोग समझ जाइएगा कि ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और जितने भी यूनिवर्सिटियों के एग्जाम्स होते जा रहे हैं उन सभी यूनिवर्सिटियों के क्वेश्चन पेपर को भी मैं आप सभी को प्रोवाइड कर दे रहा हूं, तो उन सभी लेक्चर्स का भी लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर वहां पर नहीं मिलता तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में चले जाएगा, आप लोग वहां पर पा जाएंगे, ठीक है। तो फिलहाल इतने ही क्वेश्चन आप सभी को, चौदह क्वेश्चन आप सभी को तैयार करने हैं जो कि यूनिट थर्ड से हैं, ठीक है। इस बात का ख्याल रखिएगा, इस लेक्चर में हम अभी रमन स्पेक्ट्रम के लेक्चर्स को नहीं, रमन स्पेक्ट्रम के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को नहीं डिस्कस किए हैं, उसे हम एक अलग लेक्चर प्रोवाइड कर देंगे जिसमें हम रमन स्पेक्ट्रम के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। क्योंकि रमन स्पेक्ट्रम थोड़ा अलग टॉपिक है तो उसे मैंने अलग ही कैटेगरी में रखा है, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, जिसमें जिसमें हमें Stokes line, anti Stokes line पर बात करना है, रमन स्पेक्ट रमन स्कैटरिंग क्या होता है, इन सभी चीज़ों पर बहुत ही डिटेल तरीके से बात करना रहेगा। जैसे फ्रैंक कॉन्डॉन प्रिंसिपल क्या होता है, इन सभी चीज़ों को हमें समझना रहेगा, ठीक है। तो फिलहाल अब इस लेक्चर के साथ समाप्त करते हैं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो हम सब मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक पढ़ते रहिए, संघर्ष करते रहिए और सफल होते रहिए।